Dear students, in this class we will we will solve exercise 2.5. Now question number 1, x by 2 minus 1 by 5 equal to x upon 3 plus 1 by 5. ये आपका फर्स्ट क्वेश्चन है, इसको सॉल्व करना है हमें। तो सबसे पहले क्या करेंगे हम, इन दोनों का एलसीएम लेंगे। 2 एंड 5 का क्या लेंगे, एलसीएम। तो 2 और 5 का एलसीएम क्या होगा, 10। 2 और 5 का एलसीएम लेंगे तो क्या होगा, 10। अभी इस 10 को इस 2 से डिवाइड करेंगे, तो जब 2 से इस 10 को डिवाइड करेंगे कितने टाइम जाएगा, 5 टाइम जाएगा, यानी कि 2 पंजे 10, 5 बार जाएगा। उस 5 से इस x में मल्टीप्लाई करेंगे, यानी कि पाँच एक्स माइनस, अभी इस 5 को, इस 10 को इस 5 से क्या करेंगे, डिवाइड करेंगे, तो 5 दूनी 10, यानी 2 बार गया, तो 2 गुना 1 2 इक्वल टू, अभी 3 और 4 का एलसीएम लेंगे इधर, तो इनका एलसीएम क्या होगा, 12। इसी प्रकार से इस 12 को इस 3 से क्या करेंगे, भाग करेंगे, तो 3 चौके 12, 4 बार जाएगा, और उस 4 की इस x में मल्टीप्लाई करेंगे, यानी कि फोर एक्स प्लस, अभी इस 12 को इस 4 से डिवाइड करना, तो 4 तिया 12, तो यहाँ से कितने बार जाएगा, 3 बार जाएगा, और उस 3 की इस 1 में मल्टीप्लाई करेंगे तो कितना आएगा, 3 ही आएगा। अभी हमें क्या करना है, इन दोनों का इस प्रकार से क्रॉस मल्टीप्लाई करना है, यानी कि फाइव एक्स माइनस टू का 12 के साथ मल्टीप्लाई करेंगे और फोर एक्स प्लस थ्री का 10 के साथ मल्टीप्लाई करेंगे। जब हम इनका मल्टीप्लाई करते हैं तो बारह पंजे साठ एक्स माइनस बारह दूनी चौबीस इक्वल टू दस चौके चालीस एक्स प्लस दस तिया तीस। तो ये इन दोनों का क्या होगा, मल्टीप्लिकेशन। अभी यहाँ से क्या करना है आपने, इस इक्वल टू के साइन को इधर लेके जाएंगे, यानी कि राइट साइड में लेके जाएंगे, इक्वल टू के साइन को सबसे लास्ट में लेके जाएंगे। तो यहाँ से क्या होगा, sixty x minus twenty four, यहाँ पे क्या हो जाएगा, प्लस का साइन है तो माइनस का फोर्टी एक्स और ये माइनस का थर्टी इक्वल टू जीरो। इस इक्वल टू को हम लास्ट में लेके गए। साठ एक्स में से चालीस एक्स को माइनस करेंगे तो कितना आएगा, बीस एक्स माइनस का ट्वेंटी फोर और माइनस का थर्टी, इन दोनों को क्या करेंगे, माइनस माइनस क्या हो जाएगा, प्लस हो जाएगा, लेकिन साइन क्या रहेगा, माइनस का रहेगा। माइनस का चौबीस और माइनस का तीस कितना होगा, माइनस के चौवन इक्वल टू जीरो। तो यहाँ से अभी इस बराबर के साइन को इधर लेके आएंगे, बराबर के साइन को क्या कहाँ लेके आएंगे हम, यहाँ पे लेके आएंगे। तो ट्वेंटी एक्स इक्वल टू, अभी ये जो माइनस का फिफ्टी फोर है, माइनस का चौवन है, क्या हो जाएगा, प्लस का चौवन। तो यहाँ से x की वैल्यू पूछिए, x की वैल्यू क्या होगी, तो यहाँ से जो x की वैल्यू क्या होगी, चौवन अपॉन, अभी ये बीस कहाँ जाएगा, इसके नीचे चला जाएगा इधर। जब इसको काटेंगे तो दो से कटेगा, दो दून चार, दो सत्ते चौदह और दो से ये दस बार। तो यहाँ से जो x की वैल्यू आई कितनी आई, सत्ताईस अपॉन दस। ये आपका फाइनल आंसर होगा, twenty seven upon ten.
Now question number two, n by two minus three n upon four plus five n upon six equal to twenty one. अभी हमने इन तीनों को सॉल्व करेंगे, जो बराबर के इस साइड वाले हैं इनको सॉल्व करेंगे। तो दो चार छः का क्या लेना हमें एलसीएम लेना है, दो चार छः, जो नीचे वाले अंक हैं उनका एलसीएम लेना है। तो दो चार छः का जब हम एलसीएम लेते हैं तो दो वन दो एकम दो, दो दून चार, दो तिया छः। अब ये दो से जाएगा एक बार और फिर तीन से जाएगा ये एक बार, तो दो दूनी चार तिया बारह, तो इनका जो एलसीएम आ गया बारह आएगा। अभी इस बारह को इस दो से क्या करेंगे हम डिवाइड करेंगे, नीचे वाली संख्या से हमेशा डिवाइड करते हैं। तो दो छिक्के छह बार जाएगा ये, उस छह की यहाँ पे गुना करेंगे तो ये हो जाएगा छह एन माइनस, अभी चार से इसको डिवाइड करेंगे तो चार तिया बारह, तीन बार जाएगा, उस तीन की ऊपर वाले में गुना करना यानी कि तीन तिया नौ एन प्लस छः दूनी बारह, दो बार गया और दो की यहाँ पे गुना करेंगे फाइव एन में तो पाँच दूनी दस n equal to twenty one. अभी इन तीनों को सॉल्व करेंगे, यानी कि प्लस प्लस को जोड़ेंगे हम, छः प्लस का है और दस प्लस का है तो कितने हो गए दस और छः सोलह एन, सोलह एन में से नौ को क्या करेंगे हम माइनस करेंगे तो कितना बचेगा यहाँ पे सेवन एन, ऊपर क्या बचा seven n upon twelve equal to twenty one, इतना आया seven n upon twelve equal to twenty one. अभी क्या होता है बराबर में कोई भी संख्या वो कट जाती है, तो सात से कितनी बार कटेगा इक्कीस, तीन बार कटेगा, सात से कितनी बार कटेगा तीन बार कटेगा, तो यहाँ से बना n by two, n by twelve equal to three. तो इनकी ऐसे आर पार मल्टीप्लाई करनी है, तो एन की वन में गुना होगी तो एन आएगा और बारह इंटू तीन कितना हो जाएगा छत्तीस, बारह तिया छत्तीस, तो ये इसका फाइनल आंसर होगा। Now question number third, इसमें दिया हुआ x plus seven minus eight x upon three equal to seventeen upon six minus five x upon two. तो सबसे पहले मैंने बताया था जो बराबर का इधर वाला इसको सॉल्व करेंगे और बराबर के इधर वाले को अलग सॉल्व करेंगे। तो हम इसके नीचे एक मान सकते हैं, इसके नीचे एक मान सकते हैं, किसी भी संख्या के नीचे एक मानने से उस पर कोई फर्क नहीं पड़ता। तो इसका जो एलसीएम आएगा, क्योंकि यहाँ पे वन है, यहाँ पे वन है, यहाँ पे थ्री है, तो इसका एलसीएम क्या आएगा थ्री आएगा, क्योंकि अकेला थ्री है। इस थ्री की इस एक्स में मल्टीप्लाई करेंगे, गुना करेंगे, तो ये हो जाएगा थ्री एक्स प्लस थ्री की सात में गुना, सात में मल्टीप्लाई करेंगे, गुना करेंगे, कितना होगा इक्कीस माइनस, अभी इस थ्री को इस थ्री से क्या करेंगे डिवाइड करेंगे, तो एक बार जाएगा तो यहाँ पे क्या आएगा एट एक्स, क्योंकि वो जो एक आया थ्री वन जा थ्री वन आया, उस वन की जब एट एक्स में मल्टीप्लाई करेंगे तो एट एक्स ही आएगा इक्वल टू, अभी इधर जो एलसीएम आएगा छः और दो का छः आएगा, तो छः एकम छः एक बार गया तो यहाँ पे सत्रह माइनस दो तिया छः तीन बार गया तो तीन पंजे पंद्रह एक्स यहाँ पे आया पंद्रह एक्स। अभी क्या काम करना है आपने, थ्री एक्स और एट एक्स को सॉल्व करेंगे, एक्स एक्स को हम सॉल्व करेंगे तो यहाँ से कितना बचेगा, आठ में से तीन जाएगा तो माइनस के पाँच एक्स, क्योंकि माइनस का बड़ा है, upon plus twenty one upon three equal to seventeen minus fifteen x upon six. अभी आपके सामने ये निकल के आया, तो आप इसको क्या करोगे, इस प्रकार से क्रॉस मल्टीप्लाई करेंगे तो छः की मल्टीप्लाई इसमें करने पे छः पंजे तीस माइनस के तीस एक्स प्लस छः कम छः, छः दूनी बारह, यानी कि एक सौ छब्बीस इक्वल टू सत्रह तिया इक्यावन, इसकी मल्टीप्लाई तीन के साथ करेंगे माइनस पंद्रह तिया पैंतालीस एक्स, तो यहाँ से कितना बचा पैंतालीस एक्स। अभी इस बराबर को हम इधर लेके जाएंगे, लास्ट में लेके जाएंगे, जो ये बराबर का साइन इसको लास्ट में लेके जाएंगे। क्या होगा यहाँ से माइनस के तीस एक्स प्लस के वन ट्वेंटी सिक्स, ये प्लस का माइनस का हो जाएगा और ये माइनस का हो जाएगा प्लस का forty five x equal to zero. अभी देखो यहाँ से ये तीस एक्स है और ये फोर्टी फाइव एक्स है, तो पैंतालीस में से तीस को क्या करेंगे, माइनस करेंगे, क्योंकि ये, ये भी एक्स की संख्या है और ये भी एक्स की संख्या है, तो यहाँ से कितना बचेगा पंद्रह एक्स, क्योंकि पैंतालीस में से तीस जाएगा कितना पंद्रह एक्स बचेगा। एक सौ छब्बीस माइनस इक्यावन, एक सौ छब्बीस माइनस इक्यावन, तो क्या बचेगा यहाँ पे प्लस का बचेगा, देखो ये क्योंकि प्लस की संख्या बड़ी है तो यहाँ से बचेगा पाँच, यहाँ से सेवेंटी फाइव, तो इक्वल टू जीरो। अभी आपने क्या करना है, इक्वल टू के साइन को हम यहाँ पे लेके आएंगे, तो यहाँ पे हो जाएगा fifteen x equal to minus का सेवेंटी फाइव हो जाएगा, क्योंकि ये प्लस का है तो इधर क्या, क्या आ जाएगा माइनस का हो जाएगा। तो यहाँ से जो एक्स की वैल्यू आएगी आएगी seventy five upon fifteen, seventy five upon fifteen, ये पचहत्तर अपॉन पंद्रह है तो पंद्रह पंजे पचहत्तर, पाँच बार जाएगा, तो यहाँ से एक्स की वैल्यू क्या आएगी माइनस पाँच। ये आपका फाइनल आंसर होगा। एक्स की वैल्यू क्या आएगी minus five. Now question number four, x minus five upon three equal to x minus three upon five, ये आपको क्वेश्चन दिया हुआ है, इसको सॉल्व करना। तो यहाँ पे सिंपल इस प्रकार से क्रॉस मल्टीप्लाई करेंगे, यानी कि फाइव की मल्टीप्लाई इधर करेंगे तो कितना हो जाएगा फाइव एक्स माइनस पाँच पंजे पच्चीस इक्वल टू तीन की मल्टीप्लाई इधर करेंगे तो थ्री एक्स माइनस के तीन तिया नौ। अभी क्या काम करना है, इस बराबर को इधर लेके जाएंगे, क्योंकि हमने बराबर को एक साइड लेके जाना, तभी तो ये प्लस माइनस करना है हमें। Five x minus twenty five, तो यहाँ से प्लस, ये प्लस की संख्या है तो यहाँ से हो जाएगा माइनस का थ्री एक्स, ये माइनस का नाइन है इधर क्या हो जाएगा प्लस का नाइन, और ये बराबर आके इधर पहुंच जाएगा। तो यहाँ से फाइव एक्स में से थ्री एक्स को क्या करना है माइनस करना है, तो फाइव एक्स में से थ्री एक्स को माइनस करेंगे तो यहाँ से कितना बचेगा टू एक्स और ट्वेंटी फाइव नाइन, इन दोनों को सॉल्व करेंगे तो प्लस का पच्चीस और यानी कि माइनस का पच्चीस और प्लस का नाइन है, तो पच्चीस में से जब नौ माइनस जाएंगे कितना बचेगा यहाँ से सोलह, कितना बचेगा यहाँ से सोलह, लेकिन वो सोलह यहाँ पे माइनस का बचेगा क्योंकि माइनस की संख्या ज़्यादा है, तो माइनस का सोलह इक्वल टू जीरो, यहाँ से टू एक्स इक्वल टू सोलह, क्योंकि हम इक्वल टू के साइन को कहाँ इधर लेके आएंगे तो ये माइनस का साइन प्लस का हो जाएगा, तो एक्स की वैल्यू क्या आएगी सोलह अपॉन दो, ये दो कहाँ चला जाएगा इसके अपॉन में चला जाएगा, बट्टे में चला जाएगा, दो अट्ठे सोलह। तो यहाँ से एक्स की वैल्यू क्या है एट। ये आपका फाइनल आंसर होगा। Now question number five, three t minus two upon four minus two t plus three upon three equal to two upon three minus t. अभी आपने क्या काम करना, इन दोनों का हमने एलसीएम ले लेना इस टाइप से, तीन चौके बारह। अब इस चार को, इस बारह को इस चार से क्या करना है, डिवाइड करना, तो चार तिया बारह, तो तीन बार जाएगा। उस तीन से इसमें मल्टीप्लाई करेंगे तो तीन तिया नौ टी माइनस तीन दूनी छः, जो तीन आया इसे मल्टीप्लाई करेंगे माइनस। स्टूडेंट्स कभी भी ध्यान रखना, जहाँ पे माइनस दिया हो वहाँ पे ब्रैकेट लगाना है आपने, क्योंकि माइनस इसके जो साइन है उसको चेंज कर देगा, या क्योंकि यहाँ माइनस दिया हो तो यहाँ पे क्या लगा लिया मैंने, पहले ब्रैकेट लगा लिया। तो अभी इस बारह को इस तीन से डिवाइड करेंगे तो तीन चौके बारह, चार बार गया, उस चार से इसमें गुना करेंगे तो चार दूनी आठ टी प्लस चार तिया बारह इक्वल टू। अभी इसी प्रकार से इसका भी एलसीएम ले लेंगे तो इन दोनों का एलसीएम तीन आए, तीन आएगा, तो यहाँ से दो आएगा माइनस थ्री टी, कितना हो जाएगा ये थ्री टी, क्योंकि यहाँ पे वन है तो थ्री वन जा थ्री तीन टाइम जाएगा, तो यहाँ से थ्री टी। अभी इसको सॉल्व करेंगे तो ये हो जाएगा नाइन्टी माइनस सिक्स माइनस का एट टी, ये माइनस साइन, साइन को क्या करेगा चेंज कर देगा, minus twelve upon twelve equal to two minus three t upon three. अभी क्या करना है आपने, नाइन्टी माइनस एट टी, तो यहाँ से कितना बचेगा टी बचेगा, नौ में से आठ जाएगा तो टी बचेगा, यानी एक बचेगा, टी बचेगा। बारह माइनस छः कितना हो जाएगा माइनस के अठारह, क्योंकि माइनस के बारह माइनस के छः माइनस के अठारह upon twelve equal to two minus three t upon three. अभी क्या काम करना है आपने, तो यहाँ से तीन से बराबर में कट जाएगा, तीन चौके बारह, ये चार बार कट जाएगा, ये एक बार रहेगा। अभी यहाँ पे कितना बन गया चार, और यहाँ पे कितना बच गया एक। तो अभी आपने इनकी इस प्रकार से क्रॉस मल्टीप्लाई करनी है, इनकी टी माइनस अठारह की एक के साथ मल्टीप्लाई करेंगे तो कितना बचेगा यहाँ से टी माइनस अठारह equal to two minus three t की चार के साथ मल्टीप्लाई करेंगे तो चार दूनी आठ माइनस चार तिया बारह टी, चार तिया बारह टी। इसके आगे इसे अभी सॉल्व करेंगे तो यहाँ से कितना बचेगा टी माइनस अठारह माइनस आठ, ये प्लस ये बराबर को कहाँ लेके जाएंगे हम, लास्ट में लेके जाएंगे, तो यहाँ से प्लस का माइनस का हो जाएगा और ये माइनस का प्लस का हो जाएगा बारह टी इक्वल टू जीरो। अभी टी और टी कितना हो गया, तेरह टी हो गया। जब इन दोनों को हम सॉल्व करेंगे कितना हो गया थर्टीन टी, थर्टीन टी, बारह और एक तेरह टी, और अठारह और आठ कितना हो गया, आठ और आठ सोलह छब्बीस हो जाएगा, तो ये माइनस का छब्बीस इक्वल टू जीरो। अठारह और आठ कितना हो गया छब्बीस, तो यहाँ से थ्री टी बराबर कितना हो जाएगा, बराबर को इधर लेके आएंगे तो ये माइनस का प्लस का हो जाएगा छब्बीस, तो यहाँ से जो टी की वैल्यू होगी क्या होगी, छब्बीस बटे तेरह, छब्बीस बटे तेरह, और तेरह से ये दो बार कटा, तो यहाँ से जो टी की वैल्यू आई क्या आई दो, तेरह दूनी छब्बीस, तो टी की वैल्यू दो आई। ये आपका फाइनल आंसर है। Now question number six, m minus m minus one upon two equal to one minus m minus two upon three. तो इस एम के नीचे हम एक मान लेते हैं, इधर भी एक मान लेते हैं। तो आपने बराबर के जो लेफ्ट साइड वाला इसको सॉल्व करेंगे और बराबर के राइट साइड वाला इसको सॉल्व करेंगे। तो टू और वन का जब एलसीएम लेंगे कितना आएगा, टू आएगा। तो यहाँ से वन है, टू वन जा वन, तो यहाँ से कितना आएगा, टू एम आएगा। इस टू की एम के साथ multiply two m minus two one जा टू, एक बार गया, तो इस एक की जब इस एम माइनस वन में मल्टीप्लाई करेंगे तो कितना आएगा, एम माइनस वन ही आएगा। बच्चों ध्यान रखना, जब भी माइनस का तो वहाँ पे ब्रैकेट लगाना है आपने। अभी इसी प्रकार से इसका एलसीएम तीन आया तो इसके थ्री लिखेंगे यहाँ, थ्री वन जा थ्री माइनस थ्री वन जा थ्री एक बार जाएगा तो यहाँ से एम माइनस टू। अभी आपने क्या काम करना है, इसको सॉल्व करेंगे ब्रैकेट को, टू एम माइनस एम और ये माइनस माइनस के प्लस का one upon two equal to three minus, अब ये माइनस का एम हो जाएगा और ये माइनस का आते क्या हो जाएगा, प्लस का टू, क्योंकि ये माइनस जब इस ब्रैकेट को खोलेंगे तो साइन चेंज हो जाएंगे, अपॉन थ्री। अभी टू एम माइनस एम कितना बचेगा, m plus one upon two equal to, यहाँ से थ्री प्लस टू कितना हो जाएगा, five minus m upon three. इन दोनों की क्रॉस मल्टीप्लाई करेंगे इस टाइप से। थ्री की मल्टीप्लाई इसमें करेंगे तो कितना आएगा यहाँ से ये थ्री एम, थ्री की multiply three m plus three equal to two, दो पंजे दस माइनस के दो एम, यहाँ से माइनस के दो एम बचेगा ये। अभी इस बराबर के साइन को कहाँ लेके जाएंगे हम, इधर लेके जाएंगे, बराबर के साइन को इधर लेके जाएंगे, तो यहाँ से three m plus three minus के दस और माइनस माइनस के प्लस के two m equal to zero, क्योंकि जब भी बराबर को इधर लेके जाओगे तो ये प्लस का माइनस का हो जाएगा, माइनस का प्लस का हो जाएगा। तो three m plus two m five m, और यहाँ से माइनस का दस है प्लस का तीन है तो कितना बचा, दस में से तीन में जाएगा तो कितना बचेगा सात, लेकिन वो सात किसका बचेगा, माइनस का बचेगा, क्योंकि माइनस का साइन ज़्यादा है, तो बराबर जीरो। तो अभी बराबर को आप इधर लेके आओगे तो ये बन जाएगा five m equal to seven, क्योंकि माइनस का प्लस का हो जाएगा। तो यहाँ से जो एम की वैल्यू आएगी आएगी सेवन अपॉन, ये अपॉन में चला जाएगा फाइव, सेवन अपॉन फाइव, ये एम का फाइनल आंसर होगा। एम की वैल्यू कितनी आएगी, seven upon five.
Now question number seven, three t minus three equal to five, two t plus one. तो अभी इसको ब्रैकेट को सॉल्व करेंगे सबसे पहले, तो तीन की मल्टीप्लाई इस ब्रैकेट में करेंगे तो थ्री टी माइनस तीन तिया नौ इक्वल टू पाँच की मल्टीप्लाई इस ब्रैकेट में करेंगे तो पाँच दूनी दस टी प्लस का पाँच। अभी इस बराबर के साइन को हम इधर लेके जाएंगे लास्ट, लास्ट में, तो यहाँ से बचेगा थ्री टी माइनस नाइन, तो ये प्लस का है तो माइनस के दस टी, ये प्लस का है तो ये माइनस के फाइव इक्वल टू जीरो। अभी टी वाली जो संख्या उसको सॉल्व करेंगे तो three t minus ten t, तो माइनस का सेवन टी बचेगा यहाँ से, क्योंकि माइनस का टेन क्या है बड़ा है, माइनस का टेन है, माइनस का टेन प्लस का थ्री है तो माइनस के सेवन टी, माइनस का नाइन माइनस का फाइव, तो माइनस माइनस प्लस होगा लेकिन साइन माइनस का रहेगा, तो नाइन माइनस नाइन और फाइव कितना हो जाएगा फोर्टीन, तो माइनस का फोर्टीन इक्वल टू जीरो, यानी नौ और पाँच को हम ऐड करेंगे लेकिन साइन माइनस का रहेगा। अभी बराबर को इधर लेके आएंगे तो माइनस के सेवेंटी इक्वल टू फोर्टीन हो जाएगा, क्योंकि माइनस का प्लस का हो जाएगा। तो यहाँ से हमें टी की वैल्यू फाइंड आउट करनी है, तो टी की जो वैल्यू होगी क्या होगी फोर्टीन अपॉन ये माइनस का सेवन इसके अपॉन में चला जाएगा, बटे में चला जाएगा, सात दूनी चौदह, दो बार कटा, तो यहाँ से टी की वैल्यू क्या आई माइनस के टू। ये इसका फाइनल आंसर है। Now question number eight, fifteen y minus four minus के two y minus nine plus के five y plus six equal to zero. अभी आपने इसको सॉल्व करना ब्रैकेट को सबसे पहले, तो पंद्रह की मल्टीप्लाई करेंगे इसमें, तो पंद्रह वाई माइनस पंद्रह चौके साठ माइनस, अभी इस दो की मल्टीप्लाई इसमें कर लिया, लेकिन ध्यान रखना आगे माइनस है तो इस साइन को चेंज कर देगा। दो इंटू वाई कितना हो जाएगा दो वाई, और ये माइनस का नाइन है तो नौ दूनी अट्ठारह होगा, टू नाइन जा एटीन, लेकिन ये माइनस माइनस क्या हो जाएगा प्लस का एटीन। यहाँ से अभी फाइव से मल्टीप्लाई करेंगे तो फाइव वाई और प्लस के छः पंचे तीस इक्वल टू जीरो। अभी देखना है पंद्रह वाई, दो वाई, पाँच वाई। सबसे पहले वाई की जो संख्या है उनको सॉल्व करेंगे तो पंद्रह और पाँच बीस हो जाएगा, क्योंकि सबसे पहले हमने प्लस प्लस को सॉल्व करना है। पंद्रह और पाँच बीस, बीस में से दो गए तो कितना बचा अट्ठारह वाई। अभी जो बची हुई संख्या जैसे साठ है, ये अट्ठारह है और ये तीस है, तो सबसे पहले प्लस प्लस को सॉल्व करेंगे हम। तीस प्लस अट्ठारह कितना हो गया अड़तालीस, तीस और अट्ठारह कितना हो जाता है अड़तालीस, साठ में से अड़तालीस को माइनस करेंगे कितना बचेगा माइनस के बारह, कितना बचेगा यहाँ से माइनस के बारह, क्योंकि माइनस की संख्या ज़्यादा है तो बराबर जीरो। यहाँ से अट्ठारह वाई, अभी बराबर को हम इधर लेके आएंगे तो ये माइनस का क्या हो जाएगा प्लस का बारह, तो यहाँ से वाई की जो वैल्यू क्या आएगी बारह अपॉन अट्ठारह, ये अट्ठारह कहाँ चला जाएगा बारह के नीचे चला जाएगा, तो छः दूनी बारह, छः तीन अठारह, ये दोनों संख्या छः से डिवाइड है, तो जो वाई की वैल्यू आएगी टू अपॉन थ्री, ये वाई का फाइनल आंसर होगा।
Now question number nine, इसी ये भी, ये क्वेश्चन भी पिछले क्वेश्चन की तरह ही है सेम। अभी इस ब्रैकेट को सॉल्व करेंगे सबसे पहले, तो तीन की मल्टीप्लाई इसमें करेंगे, तीन पंजे पंद्रह जेड माइनस सात तिया इक्कीस, नौ दूनी अट्ठारह, तो यहाँ माइनस है तो नौ दूनी अट्ठारह जेड, ये माइनस माइनस क्या हो जाएगा प्लस का ग्यारह दूनी बाईस इक्वल टू चार से मल्टीप्लाई करेंगे तो चार आठ बत्तीस जेड माइनस तेरह चौके बावन और ये माइनस का सत्रह। सबसे पहले आपने क्या किया, ब्रैकेट को सॉल्व किया। अभी लेफ्ट साइड वाला सॉल्व करते हैं तो यहाँ से माइन पंद्रह है और अट्ठारह है, तो कितना बचेगा माइनस के तीन जेड बचेगा, क्योंकि माइनस के अठारह ज़्यादा है तो अठारह में से पंद्रह जाएगा तीन जाएगा, लेकिन साइन माइनस करेगा। इधर बाईस और इक्कीस है तो बाईस में से इक्कीस जाएगा कितना बचेगा वन, प्लस का वन इक्वल टू। अभी यहाँ से बत्तीस जेड चौवन माइनस सत्रह कितना हो जाएगा, माइनस माइनस प्लस होगा, लेकिन साइन क्या रहेगा माइनस का रहेगा, सात चार ग्यारह, पाँच और एक छः एक सात, तो यहाँ से कितना बचेगा सेवेंटी वन। यहाँ पे देखना बच्चों तेरह चौके क्या है, यहाँ पे बावन आएगा, फिफ्टी टू, हमने फिफ्टी फोर लिख रखा है क्योंकि तेरह चौके कितना होता है बावन होता है। तो जब इसको हम सॉल्व करेंगे सात दो नौ और पाँच और एक छः, तो यहाँ पे सिक्सटी नाइन आएगा, ये कितना आएगा सिक्सटी नाइन आएगा, थोड़ा सा ध्यान रखना है। तो यहाँ से माइनस के थ्री जेड प्लस वन, अभी बराबर को हम इधर लेके जाएंगे तो यहाँ कितना हो जाएगा बत्तीस जेड और ये माइनस माइनस प्लस का sixty nine equal to zero. अभी थ्री जेड माइनस का बत्तीस जेड कितना हो जाएगा माइनस के पैंतीस जेड हो जाएगा, बत्तीस और तीन कितना हो जाएगा पैंतीस, माइनस का थ्री जेड है और माइनस का बत्तीस है, माइनस माइनस प्लस यानी कि माइनस के पैंतीस जेड। अभी सिक्सटी नाइन यानी कि उनहत्तर और, और एक कितना हो जाएगा सत्तर हो जाएगा, लेकिन सत्तर क्या होगा प्लस का सत्तर इक्वल टू जीरो। अभी इस बराबर को इधर लेके आएंगे तो कितना हो जाएगा माइनस के पैंतीस जेड और ये प्लस का क्या हो जाएगा बराबर के इधर जाके माइनस का सत्तर, इस माइनस से माइनस कैंसिल आउट। तो यहाँ से जो जेड की वैल्यू आएगी वो आएगी सत्तर अपॉन ये पैंतीस कहाँ चला जाएगा इसके अपॉन में चला जाएगा, नीचे चला जाएगा, तो पैंतीस दूनी सत्तर। तो यहाँ से जो जेड की वैल्यू आई वो आई दो। ये आपका फाइनल आंसर है। जेड की वैल्यू कितनी आई दो। Now question number ten, zero point two five four F minus three equal to zero point zero five ten F minus nine. तो सबसे पहले पहले इस ब्रैकेट को सॉल्व करेंगे तो पच्चीस चौका कितना होता है सौ, तो ये कितना हो जाएगा सौ एफ। लेकिन ध्यान रखना है यहाँ दो के बाद पॉइंट है तो इधर भी दो के बाद पॉइंट आएगा, इधर पॉइंट आएगा माइनस पच्चीस दिया पचहत्तर, पॉइंट कितने के बाद आएगा दो के बाद, तो यहाँ पॉइंट आएगा क्योंकि यहाँ दो के बाद पॉइंट है इक्वल टू। इसी प्रकार इसकी मल्टीप्लाई इसमें करेंगे तो दस पंजे कितना होगा पचास एफ, लेकिन पॉइंट कितने के बाद है एक दो, तो इसके बाद पॉइंट आएगा। इसी प्रकार से माइनस नौ पंजे पैंतालीस, पॉइंट कितने के बाद आएगा दो के बाद एक दो, तो यहाँ पॉइंट आएगा।
अभी क्या करना है आपने, देखो ये वन एफ है, कितना है ये वन एफ, तो हम इसको सिंपल एफ लिख सकते हैं। वन इंटू एफ क्या होता है, एफ ही होता है, minus point seven five equal to, अब इक्वल टू के साथ इक्वल टू को हम इधर ले जाते हैं डायरेक्ट, तो यहाँ पे आ जाएगा माइनस का पॉइंट पचास एफ और ये माइनस माइनस प्लस का point four five equal to zero. अभी यहाँ से क्या करना है आपने, देखो F minus point five F, यानी कि ये पॉइंट पचास है, ये एक है तो ये पॉइंट पचास है, तो यहाँ से कितना बचेगा पॉइंट पचास एफ, क्योंकि एक में से आधा जाएगा तो पॉइंट पचास बचेगा। अब यहाँ से देखो, यहाँ से माइनस का सेवन पॉइंट फाइव है और यहाँ से प्लस का पॉइंट फोर फाइव है, यहाँ से पॉइंट सेवन फाइव है, यहाँ से पॉइंट फोर फाइव है, तो क्या बचेगा माइनस बचेगा, यानी कि पिछहत्तर में से पैंतालीस को आपने माइनस करना, तो कितना बचेगा तीस बचेगा, माइनस का इक्वल टू जीरो, यानी यहाँ पे पॉइंट आएगा। तो एफ की जो वैल्यू आएगी, अभी सबसे पहले आपने बराबर को इधर लेके आना है, तो यहाँ से आएगा पॉइंट पचास एफ बराबर पॉइंट थ्री जीरो, क्योंकि बराबर को हम इधर ले गए, माइनस का प्लस का हो गया। तो एफ की जो वैल्यू आई क्या आई point three zero upon point five zero, क्योंकि ये पॉइंट फाइव जीरो इधर आ जाएगा, तो पॉइंट से पॉइंट क्या हो जाएगा कैंसिल हो जाएगा, और जीरो से जीरो कैंसिल हो जाएगा, क्योंकि दो के बाद पॉइंट है, इधर भी दो के बाद पॉइंट है, तो कैंसिल आउट हो जाएगा ये, और जीरो से जीरो कैंसिल आउट हो जाएगी। तो एफ की वैल्यू क्या आई थ्री अपॉन फाइव, ये इसका फाइनल आंसर होगा। आई होप स्टूडेंट्स आपको ये वीडियो पसंद आया होगा। Thank you.